दोस्तों, एक देसी कहावत है कि जितना चादर हो उतना ही पैर फैलाना चाहिए। मतलब आपकी जितनी आमदनी हो उसमें ही आपको काम चलाना चाहिए और ये काफ़ी अच्छी बात है, इसमें कोई भी शक नहीं है। बट इस कहावत के चक्कर में आप इस बात को ना भूलें कि ग्रोथ is life, मतलब कि आप अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। इनकम कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आप नहीं बढ़ा सकते हैं। तो अगर आप अपनी इनकम को किसी तरीके से बढ़ा सकते हैं तो आपको अपनी इनकम को ज़रूर बढ़ाना चाहिए और इनकम को बढ़ाने के बाद से अपने आप खर्चों को, अपने स्टेटस को भी आप बढ़ा सकते हैं, इसमें भी कोई बुराई नहीं है। जी हाँ, इस वीडियो का सिंपल लेसन यही है कि आपको अपनी आमदनी को बढ़ाने के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए और आपको इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि किस तरीके से कैसे आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं। ये क्वेश्चन अगर आप पूछते हैं अपने आप से तो आज नहीं तो कल आपको इस क्वेश्चन का जो जवाब है वो मिलता रहेगा और बस ज़रूरत इस बात पर रहेगी कि आपको जो जवाब मिलता है, आपको जो रास्ता दिखता है कि आप किस तरीके से अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं, उस रास्ते पे आपको काम करना होगा। बिना काम किए, बिना एक्शन लिए कुछ भी नहीं बदलने वाला है। एक्शन तो आपको लेना ही पड़ेगा, शुरुआत तो आपको करनी ही पड़ेगी। बट जब भी आप कोई शुरुआत करें तो छोटी शुरुआत करें। जैसे ही मान लीजिए कि अगर आपको लगता है कि आप कोई साइड बिजनेस करके पैसे कमा सकते हैं, extra income कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं कि वहाँ पे आप अपनी पूरी पूंजी डाल दें और अगर वो बिजनेस ना चले तो आपको वहाँ पे लॉसेस हो जाएं। तो बेहतर है कि आप छोटी शुरुआत करें। अगर आप इन्वेस्टिंग करते हैं और इन्वेस्टिंग से पैसे कमाना चाहते हैं तो वहाँ पे भी छोटे इन्वेस्टमेंट करें और जब आपको थोड़ी बहुत सफलता मिलने लगे, जब आपको वो इन्वेस्टिंग समझ में आने लगे, तब आप अपने इन्वेस्टिंग का जो साइज़ है, जो कैपिटल है, वो बढ़ा सकते हैं और कैपिटल बढ़ा के आप वहाँ पे ज़्यादा इनकम कर सकते हैं। बट ओवरऑल मैसेज यही है कि हम सभी में ये क्षमता है कि हम अपनी इनकम को किसी न किसी तरीके से बढ़ा सकते हैं। ज़रूरत बस इस बात की है कि हम ये क्वेश्चन अपने आप से पूछें और इस सवाल का जवाब ढूंढें। और सवाल का जवाब अगर आप ढूंढेंगे तो ऐसा कोई सवाल है ही नहीं जिसका जवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि हर सवाल का जवाब ज़रूर होता है। तो आपको भी अपने सवाल का जवाब ज़रूर मिलेगा। आप जब ये क्वेश्चन पूछेंगे कि किस तरीके से कैसे आप अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं, तो आपको ज़रूर कुछ रास्ते दिखेंगे और उन रास्तों पे, उन तरीकों पे काम करके आप ज़रूर अपनी इनकम को बढ़ा पाएंगे। बस ध्यान आपको यही रखना है कि आपको जल्दबाजी में कोई इतना बड़ा कदम ना उठाएं, कोई इतना बड़ा रिस्क ना लें जिससे कि आपको बाद में पछताना पड़े। तो रिस्क आपको यहाँ पे जब भी आप कुछ नया काम करेंगे तो रिस्क ज़रूर होगा और वहाँ पे बस आपको उस रिस्क को ध्यान में रखते हुए छोटी शुरुआत करनी है, ऐसी शुरुआत करनी है जो रिस्क आप संभाल सके, जो रिस्क आप झेल सकें। तो इस वीडियो का बहुत ही सिंपल मैसेज है कि अगर आप किसी तरीके से अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं तो आपको अपनी आमदनी ज़रूर बढ़ाना चाहिए। यही जीवन का भी नियम है, क्योंकि ग्रोथ is life, यानी कि जब तक हम जीवित हैं तब तक हमें ज़रूर आगे बढ़ना चाहिए, अगले स्टेप पे हमें पहुंचना चाहिए। तो दोस्तों, I hope कि आप इस मैसेज को जरूर समझ पाए होंगे कि अगर आप अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं तो आपको ज़रूर उसके लिए कोशिश करनी चाहिए। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।